Welcome back everyone, Android mobile application development lecture number seven और आज का हमारा टॉपिक है set on click listener. So quickly start करते हैं, देखते हैं ये क्या है। लास्ट लेक्चर में मैंने आप लोग के साथ कुछ ये डिस्कशन की थी और ये इसका कुछ इंटरफेस है, आप देख सकते हैं। हम लोगों ने कुछ बटन्स बनाए थे और हम लोगों ने कुछ क्लिक्स को डिटेक्ट किया था और ये सारा प्रोसेस हम लोगों ने किया था। इस प्रोसेस में एक पॉइंट था और वो ये था कि जो आप लोगों ने कोड किया था, मेरा लास्ट लेक्चर में जो मैंने किया था वो मैं बता रहा हूँ, वो इसकी बेस पे था ऑन क्लिक। और ये जो है ये ओल्ड मेथड है और इसके अल्टरनेट में जो मेथड यूज़ होता है जावा बेस्ड, आज हम लोग उसको देखने वाले हैं जो कि है set on click listener. So quickly start कर लेते हैं और देखते हैं वो क्या है। <clears throat> इसी में कर लेता हूँ मैं, और मैं ये करता हूँ कि ये जो एक बटन है एक्स्ट्रा इसको हटा देते हैं और जो ये स्टेटमेंट है इसको भी मैं हटा देता हूँ। <clears throat> So we have simple small button, ठीक है, ये हमारा एक बटन है सिंपल सा। ओके, थोड़ा सा इसको स्ट्रेच कर लेते हैं। अच्छा जी, सो ये एक बटन है जिसके ऊपर हम लोगों ने क्लिक लिसनर जो है वो करना है। सो ये एक अल्टरनेट मेथड है जिसके थ्रू हम लोग क्लिक को डिटेक्ट कर सकते हैं और कोई एक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं, बट ये सारा काम जो होगा वो जावा बेस्ड है। सो लेट्स सी, हम लोग ओपन करते हैं अपना वाइट बोर्ड और देखते हैं क्या हो रहा है। <clears throat> सो टॉपिक आप लोग देख लें, ये टॉपिक है जो मैंने सेलेक्ट किया हुआ है set on click listener. So we have button, ठीक है, ये हमने करना है। इस बटन को हम लोगों ने बनाया होगा एक्स एम एल में, एक्स एम एल लैंग्वेज में। ये मैं थोड़ा सा साइज इसका इंक्रीज कर देता हूँ। ओके, ये बटन बना हुआ है एक्स एम एल में, ठीक है। इस बटन के ऊपर होने वाला है क्लिक, ठीक है, इस बटन के ऊपर होगा क्लिक। सो ये जो क्लिक है ये अब हैंडल होगा बाय जावा, ठीक है। यहाँ पे हमारी आ गई जावा लैंग्वेज। इस बार जो ऑन क्लिक था, जो एक्स एम एल में हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में यूज़ किया था, वो हम लोग नहीं करने वाले। क्यों? क्योंकि ये जो है ये थोड़ा ओल्ड मेथड है, अब इतना यूज़ भी नहीं होता। हम इसका अल्टरनेट देखने वाले हैं और वो होगा using all the things using Java set on click listener. अब ये सारा कैसे होता है वो देखिए। जावा जो है वो आपसे सिर्फ डिमांड कर रहा है कि मुझे एक्स एम एल से जो आ रहा है बटन, जिस बटन के ऊपर आप क्लिक कर रहे हैं, मुझे सिर्फ उसकी आईडी प्रोवाइड कर दो, <clears throat> सिर्फ उसकी आईडी जो है वो प्रोवाइड कर दो, बाकी कहता है मैं सब कुछ देख लूँगा। सो हमें क्या करना होगा, हमें अपने इस बटन की एक आईडी जो है, आइडेंटिफिकेशन यूनिक आईडी जो है वो हम लोगों ने सेट करनी होगी। वो कैसे सेट होती है वो भी आप लोग देख लें। ये मैंने ऑलरेडी इस बटन की सेट की हुई है। <clears throat> आईडी एट्रीब्यूट है, आप लोगों ने लिखना है। ये चले मैं आपके सामने दोबारा से लिखता हूँ। <clears throat> मैं लिखता हूँ आईडी, यहाँ पे आ गया android आईडी, इंटर कर लें। और ये तरीका है इसका, ये जो आप देख रहे हैं at the rate plus sign I D forward slash, ये android में किसी भी आईडी को सेट करने का मेथड है। सो मैं इसके ऊपर इंटर कर देता हूँ या लिख देता हूँ और इसमें अब आप लोगों ने कोई भी आईडी प्रोवाइड करनी है फॉरवर्ड स्लैश के बाद। सो मेरे पास एक ही बटन है तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ it's a B T N one. So मैंने इसको आईडी दे दी। नाउ मेरे इस बटन की यूनिक आईडी हो गई that is B T N one. So ये हमने प्रोसेस परफॉर्म कर लिया जो हमें कह रहा है जावा के मुझे आईडी चाहिए होगी। सो मैंने एक्सएमएल में आईडी एट्रीब्यूट के थ्रू अपनी आईडी जो है वो डिफाइन कर दी। अभी जो मैंने इसका नाम रखा है इस बटन का वो है बी टी एन वन। बस जावा कहता है ठीक है, आप लोग ये बटन, ये बी टी एन वन जो है ये मुझे प्रोवाइड करोगे यहाँ पे, ठीक है। कैसे वो देखते हैं। अच्छा जी, <clears throat> ये, अ, एक्सएमएल में क्या चीज़ है, बटन है, ठीक है। एक्सएमएल में एक बटन आ रहा है जावा की तरफ, एक्सएमएल से जावा की तरफ एक बटन आ रहा है। सो बटन के लिए जावा कहता है कि मेरे पास एक क्लास है और उसका नाम है बटन। अगर आप नोटिस करें इसका जो बी है वो कैपिटल है, क्योंकि जावा में नेमिंग कन्वेंशंस अगर आपने पढ़ी हैं तो उसमें क्लासेस के नेम जो होते हैं वो कैपिटल लेटर्स से होते हैं। सो यहाँ पे आप लोगों ने कैपिटल बी के साथ लिख दिया बटन। चूँकि वहाँ से बटन आ रहा है तो आप बटन क्लास का एक ऑब्जेक्ट जो है वो बना लें एंड दैट्स इट। ये हमारा कोड हो गया फर्स्ट जावा में। जावा में बटन की एक क्लास बनी हुई है, उसको हमने यूज़ किया और उसका एक ऑब्जेक्ट बनाया। क्यों? क्योंकि एक्सएमएल से बटन आ रहा है जिसका नाम है बी टी एन वन। सो इसलिए हमें यहाँ पे एक बटन क्लास का ऑब्जेक्ट चाहिए। <clears throat> ओके, अगर ये पॉइंट क्लियर नहीं है तो मैं आपको इस तरह कर देता हूँ कि अगर आप लोगों ने कंप्यूटर मेमोरी में एक नंबर स्टोर करना है, that is in this case it's a two, और वो आपने अगर स्टोर करना है एक वेरिएबल में जिसका नाम मैंने दे दिया एक्स या कुछ भी, तो चूंकि ये इंटीजर वैल्यू है तो एक्स में सेव हो रही है, तो एक्स की टाइप क्या होनी चाहिए, आई एन टी, ठीक है, ये होनी चाहिए एक्स की type, that is integer type का एक्स बना और उसमें वैल्यू सेव हो रही है टू। अब चूंकि वहाँ पे बटन है तो बटन के लिए हम लोग किस टाइप का, अ, वेरिएबल बनाएंगे, बटन टाइप का, ठीक है। सो इसलिए मैंने यहाँ पे बटन टाइप का बी ले लिया। ओके, नेक्स्ट हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग नेक्स्ट ये देखेंगे कि ये जो बटन आप लोगों ने बनाया है जावा के लिए और उसकी आईडी भी दी है, तो जावा इस आईडी को फाइंड आउट कैसे करेगा, ठीक है, कैसे इस, इस आईडी वाले ये जो इस ये जो बटन है इसकी आईडी जो आ रही है वो कैसे फाइंड आउट करेगा। जावा कहता है इसके लिए मेरे पास एक मेथड है और उसका नाम देखें, ये मेथड है, फाइंड करो किसको, व्यू को, कैसे, by its ID. Now what is mean by view. XML में जब आप कोई चीज़ बनाते हैं, बटन है या रेडियो बटन है या चेक बॉक्स है या टेक्स्ट बॉक्स है या पासवर्ड बॉक्स है या एडिट टेक्स्ट है, कुछ भी है, वो सब के सब कहलाते हैं व्यू। मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में बताया था, एनीथिंग जो भी आप एक्सएमएल में बना रहे हैं that is actually a view. Now चूंकि बटन आपने बनाया वो भी एक व्यू है, तो यहाँ पे जावा का मेथड देखें, फाइंड करो किसको, व्यू को। कहता है ठीक है कैसे करूं, बाय आईडी। क्या हम लोगों ने अपने बटन को एक आईडी दी हुई थी? यस, मैंने क्या आईडी दी थी, बी टी एन वन। तो बेसिकली ये मेथड है, find view by ID. Now ठीक है, हम इस मेथड को यूज़ कर लेंगे।
लेकिन ये मेथड कैसे आईडी गेट करेगा वो देखें। जब भी एक्सएमएल से कोई भी चीज़ जावा की तरफ जाती है तो वो जाती है using a file called R. ये एक फ़ाइल है, ठीक है। ये एक ऐसी फाइल है कि आप जो भी चीज़ एक्सएमएल बना रहे हैं उसकी आई आईडीज़ वगैरह जो भी बना रहे हैं वो आईडीज़ जाती हैं यहाँ पे, यहाँ पे सेव हो जाती हैं और फिर यहाँ से हम लोग रीड करते हैं टुवर्ड्स जावा, ठीक है। ये आर फाइल है। तो आर के भी डिफरेंट वो हैं पोर्शंस होते हैं, उसमें लेआउट्स होते हैं, उसमें आईडीज़ होती हैं, उसमें बड़ा कुछ होता है। तो एक उसमें पोर्शन आता है लेआउट्स का, जिसमें लेआउट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पड़ी होती हैं। एक इसमें पोर्शन होता है आईडीज़ का, जिसमें आईडीज़ पड़ी होती हैं, आईडीज़। सो अभी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, चूँकि हमने बटन की आईडी बनाई है तो हम लोग किस पोर्शन की तरफ जाएंगे, आईडीज़ पोर्शन की तरफ, और उसमें हमारे बटन की आईडी जो है वो पड़ी होगी। In this case it's a B T N one. जो भी आपने एक्सएमएल में बनाई थी वही आपकी यहाँ पे पड़ी होगी एज it is. सो दोबारा सुन लें, हमारे पास जो एक्सएमएल में बटन बना उसकी जो आपने आईडी प्रोवाइड की वो एक सेव हुई एक फाइल में, दैट इज़ आर. उस आर फाइल के डिफरेंट सेक्शंस हैं, तो हम उस सेक्शन में जा रहे हैं जिसमें आईडीज़ पड़ी होंगी। In this case it's a ID section, और उसमें हमारी जो आईडी है बटन की वो होगी, मिल जाएगी। तो ये सब कुछ जो मैंने भी ये जो आपके सामने लिखा है, ये सब कुछ, ये सब कुछ मुझे यहाँ पे इस फंक्शन के आर्गूमेंट्स में प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। तो ये कैसे बन जाएगा, find view by ID r dot I D dot B T N one, ये हमारा बन गया पूरा मेथड ये, ठीक है। नाउ ये जितना कुछ आपने लिखा है ये सब का सब किसके लिए लिखा है, बटन के लिए। तो इस सारी चीज़ को हैंडल करने के लिए आपके पास बटन टाइप का एक वेरिएबल होना चाहिए जिसमें हम लोग इसको सेव करें। तो वो आपने देखा है, पहले ही मैंने बनाया हुआ है। तो मैं एक्चुअली में क्या लिखूंगा, b equal to find view by I D, ये स्टेटमेंट हमारी हो जाएगी। अगर आपको ये स्टेटमेंट प्रॉब्लमेटिक लग रही है कि ये क्या हुआ है, तो बेसिकली यहाँ पे इस पूरे को आप लोगों ने सोचना है एज अ बटन, क्योंकि ये हम बटन को ही फाइंड कर रहे हैं और वो बटन स्टोर करने के लिए हमें एक वेरिएबल टाइप चाहिए बटन टाइप का, तो वो मैंने बनाया हुआ है बी। और अगर आपको ये प्रॉब्लमेटिक लगा है तो आप इस चीज़ को देख लें, ये जो है टू दैट वाज इंटीजर, उसको सेव किया जा रहा था inside one variable that was x, और उसको किस टाइप का होना चाहिए था, इंट टाइप का, वाई बिकॉज टू एक इंटीजर था। यही काम मैंने यहाँ पे किया। आप एक बटन को सेव कर रहे हैं तो बटन को सेव कर रहे हैं एक वेरिएबल में, that is in this case it's a B. तो बी को किस टाइप का होना चाहिए ऊपर देख लें, it's a button type, exactly वही चीज़ है जो मैंने यहाँ पे की। ओके, सो अब जावा में आपका बटन जो है वो गेट हो जाएगा, और इन दिस केस जावा में जो बटन आया है अब वो किस नाम से आया हुआ है, बी, और सॉरी बी स्मॉल है, बस ये स्मॉल बी जो है ये पूरा बटन है। तो मैं यहाँ पे बना भी लेता हूँ, जावा में आ गया बटन, उसका नाम है बी। अच्छा जी, अब इस क्लिक किसके ऊपर होता है, क्लिक होता है बटन के ऊपर। वो एक्चुअली वो नहीं आ जाता, इस तरह का एक हैंड सा आइकन आ जाता है, वेबसाइट से भी आता है, तो क्लिक होगा बटन पे। तो जब भी ये क्लिक हो तो मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक पर्सन हो जो इस क्लिक को सुने, लिसन करे। सो मैं यहाँ पे काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक पर्सन बना लेता हूँ। बस ये कुछ अजीब गरीब सा पर्सन है, यही बस है फिलहाल। ये पर्सन है, इसका काम क्या है, ये करेगा, सुनेगा, लिसन करेगा। किसको, इस बटन के क्लिक को। तो मुझे ये पर्सन किसके लिए अटैच करना है, मुझे ये पर्स, ये पर्सन इस बटन के लिए अटैच करना है, उसके साथ लगाना है कि तुमने इस बटन का लिसन जो है वो मतलब क्लिक जो है वो सुनना है। तो कोड क्या होगा वो ज़रा देखें, किसके ऊपर लग रहा है, बी के ऊपर। तो मैं लिखूंगा बी डॉट सेट करो OnClickListener, ये मैंने कर दिया। तो चेक करें इसको, बटन के ऊपर लग रहा है ना, तो ये सेट OnClickListener कौन है, समझें ये पर्सन है, तो उसको हम किसके साथ अटैच करें, बी के साथ, ताकि वो उसका लिसन सुने, उसका क्लिक सुने। सो मैंने यहाँ पे ये मेथड लिखा है B dot set on click listener. अच्छा जी, अब ये मेथड जो है एक बात करेगा, क्योंकि एक मेथड है तो इसकी पैरेंथेसिस होंगी। ये इन साइड पैरेंथेसिस आपसे कुछ पूछने वाला है कि मुझे किस बटन के साथ क्लिक कर, मतलब अटैच कर रहे हो। कितने बटन है अभी फ़िलहाल, एक ही बटन है, ये बटन है, बी बटन है। ये को हम लोग प्रोग्रामिंग में कहते हैं दिस, दिस। मैं आपको यानी सेट OnClickListener, मैं आपको इस बटन के साथ सेट कर रहा हूँ, इसके इंस्टेंस के साथ। सो दिस। अच्छा जी, वो कहता है ठीक है मैं अटैच हो गया हूँ। जैसे ही कहता है मैं क्लिक होगा सुन लूँगा। अब सुनने के बाद क्या करना चाहते हैं, सुनने के बाद मतलब क्लिक सुनने के बाद हम लोग एक और बटन, सॉरी एक और पर्सन मंगा लेते हैं। यहाँ पे कर लेता हूँ। अब ये पर्सन की ड्राइंग बड़ी मुश्किल हो रही है, बस समझेंगे ये पर्सन है हमारा जैसा भी है। यहाँ पे एक और पर्सन आया है। अब ये जो पर्सन है किस लिए, ये क्या करेगा, इस लिसनर का काम ये है कि क्लिक को सुनना और इसके बाद इसको फॉरवर्ड कर देना कि आपने एक्शन परफॉर्म करना है क्योंकि मैंने क्लिक सुन लिया है। सो ये जो अभी आपने सेकंड बटन बनाया है, बंदा बनाया है, ये एक्शन का काम परफॉर्म करने वाला है। ठीक है, सो दोबारा से देख लें, बटन के ऊपर क्लिक हो रहा है, बटन के ऊपर क्लिक हो रहा है, इस क्लिक को कौन सुन रहा है, ये लिसन बंदा जो है, ठीक है, ये वाला ये सुन रहा है, और सुनने के बाद इसको कह रहा है एक और बंदे को कि मैंने क्लिक सुना है, आप कोई एक्शन परफॉर्म करो। ठीक है, तो ये जो बंदा है ये एक्चुअली में एक्शन परफॉर्म करने वाला है। वो एक्शन कुछ भी हो सकता है, आपका कोई मैसेज हो सकता है, आपका कोई टोस्ट हो सकता है, कोई कलर चेंज करना हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। सो इसके इस इस एक्शन वाले बंदे के इनसाइड आप जो भी कोड करेंगे उप्स, ये क्या मैंने बना दिया, वो करली ब्रैकेट क्या होती है, वो यहाँ से स्टार्ट हुई, यहाँ से क्लोज हुई। ये सारा का सारा इस पर्सन की बॉडी में आप लोगों ने जो कोड करना है एक्शन का, वो ये सारा पूरा एक बॉडी होगी जिसमें आप लोग कोड करेंगे। जो भी, जो भी आप करवाना चाहते हैं इस बटन के क्लिक पे, हम तो एक सिंपल सा मैसेज ही देंगे कि जैसे क्लिक हो तो यहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा you clicked on a button. तो ये भी हो गया। अच्छा, अब ये जो एक्शन वाला बंदा है, ये जो आया हुआ है, ये कोई इतना आसान बंदा नहीं है, इसको कोई मंगाएगा, इसको कोई बुलाएगा, ठीक है। इसको ये नहीं कि खुद ही से आ जाएगा, ये इसके बड़े नखरे हैं, ये कहता है कि मैं खुद से नहीं आऊँगा, मुझे तो बुलाया जाएगा तो मैं आऊँगा। तो इसको बुलाने का काम पता है किसका है? वो है हमारी क्लास का, मेन क्लास का। उसका नाम क्या होता है? मेन एक्टिविटी। उप्स, ये हमारी क्लास होती है, मेन क्लास, जो अभी मैं आपको बताऊंगा, बल्कि बता देता हूँ। ये कहाँ गई हमारी क्लास? ये देखें, ये हमारी क्लास ही है ना। इसका काम है कि उस बंदे के लिए सारा प्रोसेस, उसको बुलाने के लिए सारा प्रोसेस करे। तो ये हमारी क्लास होगी जो इसको बुलाएगी। तो ये जो मैंने आपके सामने अभी सारा काम पता नहीं क्या कुछ बना दिया है, ये सब काम अब मैं आप कोड में करने वाला हूँ, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहला काम, मैं ज़रा कलर चेंज करता हूँ ताकि आपको समझ आए कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये वाला काम हम पहले करेंगे, ठीक है। थोड़ा साइज़ भी ज़्यादा कर लेते हैं। अच्छा जी, ये वाला काम हम पहले करेंगे, बल्कि हम कर भी चुके हैं। देखें XML में हम लोग बटन बना चुके हैं, ये ये बटन बना हुआ है, आईडी भी सेट की हुई है हमने, उसका नाम रखा है बी टी एन वन। तो हमारा XML वाला काम तो ख़त्म हो गया, वो तो बहुत सिंपल सा था। अब यहाँ से आईडी जाएगी टुवर्ड्स जावा, तो हम लोगों ने बटन भी बनाना है, फाइंड व्यू बाय आईडी करना है, सेकंड स्टेप। थर्ड स्टेप में हम लोगों ने लिसनर का काम करना है। फोर्थ स्टेप में हम लोगों ने इस एक्शन को, ये जो एक्शन वाला बंदा इसको बुलाने के लिए काम करना है, ठीक है। ये सारे काम मैं भी कराता हूँ आपको। तो पहला स्टेप डन हो गया। दूसरा स्टेप जावा में बटन का, बटन क्लास का object. Third step find view by ID. Fourth step ये लिसनर को अटैच करना। फिफ्थ स्टेप एक्शन वाले को बुलाना, ठीक है। और वो होगा यूजिंग दिस थिंग, ये जो है। तो ये जो मैंने one two three four five six लिख दिया है, आए इसको देखते हैं। फर्स्ट स्टेप तो क्लियर है ना, आप लोग देख लें, फर्स्ट स्टेप तो हमने किया हुआ है। तो हम जावा में जाते हैं, ये पुराना कोड मैं हटा रहा हूँ सारा, कहाँ तक किया हुआ है हमने, ठीक है। ये वो पुराना कोड है, इसको मैंने हटा दिया। ओके, एंड सेकंड स्टेप हमारा जावा में क्या था, बटन क्लास का ऑब्जेक्ट हम लोगों ने बनाना होगा। सो आते हैं, बटन क्लास का ऑब्जेक्ट जो है वो चूंकि मैं चाहता हूँ हर जगह पे नज़र आए हर मेथड में, तो दैट इज़ अ मेथड, ठीक है। ये एक मेथड है, एक बॉडी है छोटी सी जिसके अंदर बहुत सी चीज़ें हैं, और ये क्लास है, और ये इसकी बॉडी है, और यहाँ पे क्लास एंड हो रही है। तो हम क्लास लेवल वेरिएबल बनाएंगे ताकि वो हर एक मेथड को नज़र आए। अगेन ये जावा की चीज़ है। सो आए <clears throat> देखते हैं, बटन बी, तो मैंने बटन टाइप का एक ऑब्जेक्ट बना दिया। मुझे एरर आ रहा है, वो कह रहा है कि कौन है बटन, इसको लेकर आएँ, इसको इंपोर्ट करें, इसका रेफरेंस दें। तो मैं ऑल्ट इंटर करूँगा तो ये आ जाएगा, ऑल्ट प्लस इंटर। और अगर आप ऊपर इंपोर्ट चेक करें तो ये आ गया लाइन नंबर एट पे, आखिर में देखें बटन लिखा हुआ है, अब वो एरर गया। So that is first thing, maybe second thing, I don't know. अच्छा ये सेकंड थिंग है। तो ये दो स्टेप मैंने परफॉर्म कर लिए, बटन बना लिया, बटन का ऑब्जेक्ट बना लिया। तीसरा स्टेप वो ये, तीसरा स्टेप हम लोग परफॉर्म करेंगे यहाँ पे। अच्छा ये इनसाइड ऑन क्रिएट, क्योंकि सारा काम क्रिएट में हो रहा होता है, ऑन क्रिएट में, यानी कि ऑब्जेक्ट्स बन रहे हैं, उनके लिए मेमोरी सेट हो रही हैं, नाम ही ऐसा ऑन क्रिएट हो रहा है। सो मैं आता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ कि मुझे करना है, फाइंड करना है व्यू को। देखें ये वो मेथड है, ठीक है, फाइंड व्यू बाय आईडी, और उसकी आईडी हम लोग गेट करेंगे। Find view by ID R dot ID dot, ये देखें आपका आईडी सेक्शन में कितना आईडीज है, और ये सबसे टॉप पे हमारी आईडी आई भी है बी टी एन वन की। सो वो मैं आपको बता रहा था बी टी एन वन, ये हमारी आईडी है। ये जो स्टेप मैंने अभी किया है ये वही स्टेप है जो मैंने आपको उस टाइम बताया है कि हम आर फाइल में जाएंगे, उसके आईडी सेक्शन में जाएंगे और उसमें अपनी आईडी को पिक कर लेंगे। और ये हम किसको असाइन कर देंगे, एक वेरिएबल को। In this case it's a B Y because that is a button. तो ये वो चीज़ सारी मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन की थी, दैट होल थिंग। सो ये तीसरा स्टेप भी मैंने परफॉर्म कर दिया। अब आते हैं फोर्थ स्टेप पे, जो कि ये है, सेट करना है ऑन क्लिक लिसनर को फॉर बी। सो मैं आता हूँ और कहता हूँ बी को, B is a button now, B dot set on click listener, ये आ गया, ठीक है, सेट ऑन क्लिक लिसनर। सो मैंने बी के साथ क्लिक लिसनर अटैच कर दिया, वो कहेगा कौन से बी के साथ, इस बी के साथ, इस बटन के साथ। तो इसके लिए हम बोलते हैं दिस, ये है हमारा दिस, ठीक है। इस बटन के लिए हम लोगों ने सेट ऑन क्लिक लिसनर जो है वो सेट किया है। <clears throat> अच्छा, हमें एक एरर आ रहा है, वो इसलिए आ रहा है क्योंकि आप लोगों ने लिसनर सेट तो कर दिया है, यानी कि इस बटन को, इस इस पर्सन को उसके साथ अटैच तो कर दिया है, लेकिन इस पर्सन का एक्चुअल काम ये है कि वह सिर्फ सुनेगा और अगले बंदे को इन्फॉर्म करेगा। वो बंदा अभी नहीं है इसलिए एरर आ रहा है आपको। तो ये बंदा कौन लेकर आएगा, वो मैंने आपको बताया था क्लास जो है। तो हम आते हैं टॉप पे, ये हमारी क्लास का कोड है और सबसे आखिर में आके मैं यहाँ पे लिखूंगा इम्प्लीमेंट्स, ठीक है, मैं इम्प्लीमेंट्स कर रहा हूँ view dot on view dot onClickListener, ये है, ठीक है, ये चीज़ है जो मैं एक्चुअली मैं लाना चाह रहा हूँ। इंप्लीमेंट का मतलब है मैं इंप्लीमेंट करना चाह रहा हूँ। वो अगर मैंने डायग्राम आपको याद हो, ये पर्सन है, इसके बड़े नखरे थे, ये कह रहा था कि मैं खुद नहीं आऊँगा, मुझे कोई लाएगा। तो वो ये क्लास है, पॉइंट नंबर सिक्स जो है, ये जो मैंने लिखा हुआ है ये क्लास, और वो क्लास इसको इंप्लीमेंट कर रही है, यानी इसको बुला रही है, ठीक है। सो मैंने कहा इम्प्लीमेंट्स करने जा रहे हैं हम लोग ऑन क्लिक लिसनर को, जो कि पड़ा हुआ है inside view, view dot onClickListener. अच्छा, आप नोटिस करें दिस का एरर गया क्योंकि आपने वो बंदा बुला लिया, लेकिन ऊपर एरर आ गया। वो एरर क्या आ रहा है कि आप लोगों ने क्लास को कहा है कि उस पर्सन को लाओ, लेकिन अभी तक उस पर्सन को आपने कह तो दिया क्लास को कि ले आओ, तो वो अभी तक आया हुआ नहीं है। अच्छा, इसको भी लाना है। That is actually a method. अगर आपको याद हो ये मैंने बॉडी बनाई हुई है, सो मैं अभी इसको जैसे इंप्लीमेंट करूँगा वो एरर भी चला जाएगा। सो इसके ऊपर लाते हैं कर्सर, ये देखें क्या कह रहा है, पता नहीं इतनी लंबी बात कर रहा है। Must either be declared abstract और implement the abstract method that is on click. ये वो मेथड है जिसके अंदर आप लोगों ने कोड करना है, ये अभी तक आया हुआ नहीं है इसलिए आपको एरर आ रहा है। सो मैं इसके ऊपर आता हूँ, ऑल्ट इंटर, और ये मुझे कह रहा है ऑल्ट इंटर, अच्छा शॉर्टकट, इंप्लीमेंट्स कर दूँ मेथड, यस कर दो यार ताकि ये एरर तो जाए। वो ये मेथड है ऑन क्लिक वाला, इसको मैं कहता हूँ ओके। अभी ज़रा देख लें, ऊपर से एरर गया, यस, रेड अंडरलाइन गया, और नीचे एक मेथड आ गया। ये ये वो एक्शन वाला पर्सन है और उसकी बॉडी भी है। देखें ये वो बॉडी है जिसका मैं आपको कह रहा था, जिसमें आपने एक्चुअल कोड लिखना है। अब हम यहाँ पे आ गए हैं, ये वाला curly bracket start, curly bracket close, और यहाँ पे हमने कोड करना है और इस मेथड का नाम है ऑन क्लिक। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ टोस्ट। टोस्ट हमने किया था ना लास्ट क्लास में I think. Toast dot make text कहाँ पे बनाना है, इसी एक्टिविटी पे बनाना है। ठीक है, क्या मैसेज देना है, you clicked clicked on button, ठीक है, कॉमा, और टोस्ट को हम लोगों ने लाना है विथ लेंथ अंडरस्कोर लॉन्ग। मैं हमेशा लॉन्ग करता हूँ, आप लोग शॉर्ट भी कर सकते हैं। और इसको मैं चाहता हूँ कि ये शो भी हो जाए फाइनली। ये भी हमने किया हुआ है। अच्छा कोड, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग मुझे बताइएगा कि इस कोड में प्रॉब्लम है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। वैसे मैंने लास्ट लेक्चर्स में किया है। सो ये हमारा सारा कोड हो गया, एरर भी नहीं आ रहे, और ये इतना ज़्यादा जो हमने काम किया ये सब कुछ मिक्स हो गया हमारा। जावा है ये, बेसिकली जावा है। तो जावा तो बड़ी मज़े की चीज़ है, I don't know आप लोगों को अच्छी लगती है कि नहीं, लेकिन जावा कुछ ऐसे ही काम करता है। सो ये मैंने कर दिया और अब मैं इसको रन करने जा रहा हूँ। तो बिफोर रनिंग मैं अपना जेनी मोशन जो है उसको ऑन करता हूँ। डबल क्लिक, ये हमने लास्ट लेक्चर में इंस्टॉल किया था, हमारा वर्चुअल मोबाइल है जिसमें हम लोग आउटपुट देखेंगे। सो ये भी आ रहा है, ये आ गया हमारा गूगल पिक्सल। इसको मैं प्ले कर देता हूँ। मैंने लास्ट लेक्चर में इसको एक्सप्लेन किया था कि कैसे आप लोग अपना मोबाइल जो है अपने लैपटॉप में बना सकते हैं, वर्चुअल मोबाइल। ठीक है, ये भी स्टार्ट हो रहा है और जितनी देर में ये स्टार्ट होता है मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। अच्छा, जल्दी से ये आ गया हमारा मोबाइल हमारे सामने। ये हमारा मोबाइल है और मेरे ख्याल में अच्छा ये भी ऑन हो रहा है। अच्छा, तो थोड़ा सा रोक लेते हैं ताकि ये ऑन हो जाए। अच्छा जी, फ़ोन हमारा स्टार्ट हो रहा है, तो ये आ गया हमारा फ़ोन। उप्स, ये क्या आ गया, सो ये हमारा फ़ोन है, ठीक है। इस पर हम लोग अभी आउटपुट देखने वाले हैं। सो मैं आता हूँ यहाँ पे और देखें टॉप पे खुद ही आ गया है यानी मोबाइल पिक्सल टू, ठीक है, खुद ही इसने डिटेक्ट कर लिया। तो मैं चाहता हूँ ये मेरा कोड चले मेरे मोबाइल पे, मैं इसको क्लिक करूँगा प्ले बटन को, और अब आप नीचे देखिएगा यहाँ पे आपको ग्रेडल बिल्ड रनिंग नज़र आ रही है। मैंने शुरू के लेक्चर्स में डिफाइन किया था, ये एक्चुअली में आपके मोबाइल में ये सारा कुछ अभी पुट होने जा रहा है, तो वो बिल्ड हो रहा है एक्चुअली में। जैसे कंप्यूटर में एक्सी फाइल होती है तो सारी चीज़ें एक ही जगह पे आती हैं, ये भी एक एक ही जगह पे सब चीज़ों को ला रहा है, आपके लेआउट्स को, आपके कोड को, इमेजेस अगर हैं, बटन्स हैं, जो भी है, और उनकी एक फाइनल फॉर्म बनती है A P K, Android package file. So अभी हमें ये इंस्टॉलेशन, आई मीन ये पूरी एक बार गुजरेगी और आपके मोबाइल में जो आपका कोड है वो एक एग्जीक्यूटिबल फॉर्म में आपको नज़र आएगा। तो थोड़ा सा पास बल्कि चलें, लॉन्चिंग ऑन डिवाइस भी लिखा हुआ आ गया, बस हो गया तकरीबन। तो मैं आ जाता हूँ यहाँ पे, ये आ गया हमारा कोड, ठीक है। सो ये वही है, अच्छा ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं राइट साइड पे देखें, ये वही है। सो बस अब आपको मोबाइल पे नज़र आ रहा है। सो मैं इसको क्लिक करता हूँ और आप देखें यहाँ पे लिखा हुआ आ गया you clicked on a button. ये जावा ने इसको डिटेक्ट किया है। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो मैं जावा में जाके इसका कोड चेंज कर देता हूँ। यू क्या लिखें हम, बटन क्लिक हो गया, बस मैंने ये लिख दिया, बटन क्लिक हो गया। Let's see, play and I hope ये, हाँ जी अभी आ जाएगा। देखें ये रन हो गया, हाँ जी, और क्लिक, और ये देखें बटन क्लिक हो गया। सो दोबारा क्लिक, दोबारा आ गया मैसेज, बटन क्लिक हो गया एंड सो ऑन। सो ये जावा ने किया है। So that was the whole code, ठीक है। और ये सारी इसकी डिस्क्रिप्शन थी। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हुआ है, आपको कोई पॉइंट क्लियर नहीं हुआ तो आप मुझे बता दीजिए। वैसे इसकी डिटेल बहुत और तरह की लिखी गई है बुक्स में, इंटरनेट पे। सो मैंने आपको हर point each and everything clear की है। अगर कोई प्रॉब्लम हुआ हो तो मोस्ट वेलकम, आप लोग मुझे कमेंट में बता दीजिए। आज के लेक्चर में इतना ही देखते हैं और फिर नेक्स्ट लेक्चर में और चीज़ें देखते हैं। Thank you.